खूबसूरत हो जाएगी सबसे पहली बात टेक अप 15-45 मिनट्स वाक एवरी दे and when you walk, smile रोज 15-45 मिनट्स वाक करें और जब आप वाक करें तो आपके चहरे पे खुशी हो आपके मन में खुशी हो दूसरी बात सिट अन साइलेंस for at least 15 minutes each day रोज कम से कम 15 minutes silence में खुद के साथ बैठें तीसरी बात when you wake up in the morning pray to ask God's guidance for your purpose today जब सुबह उठें परमात्मा से प्रे करें प्रार्थना करें कि वो आपके दिन को खुबसूरत और सुन्दर बनाए और उसे सही मकसद दें चौथी बात and eat less food that is manufactured in plants वो फूड ज़्यादा खाए जो पेडों पे उखता है जो फूड फेक्टरी में बनता है वो सरफ प्रोड़क्ट है आहार नहीं है जितना लाइफ और ग्रीन फूड खाएंगे उतनी लाइफ एनरजी आप में बनी रहेगी पांचवी बात ब्रिंक ग्रीन टी एंड प्लेंटी ओफ वाटर इंस्टेड ओफ रेगुलर टी और कॉफी चाय कॉफी की जगे आप दूद पीए या ग्रीन टी पीए और ब्लूबेरिस खाएं ब्रोकली खाएं अलमंज खाएं ऐसी चीज़े खाएं ऐसी चीज़े पीएं जो आपकी हेल्थ को बहतर बनाएं जितनी अच्छी आपकी हेल्थ होगी उतनी अच्छी आपकी दुनिया होगी चटी बात ट्राइ टू मेक एटलिस थ्री पीपल स्माइल इच डे हर दिन कम से कम तीन लोगों को आप हसाएं उनके चहरे पर मुश्कुराहट लाएं जब कोई आपकी वज़े से खुश होता है तो आपको आपकी जिंदगी भी खुबसुरत लगने लगती है आपको आपकी जिंदगी से भी प्यार हो जाएगा साथ वी बात, don't waste your time and energy on gossip, on negative thoughts or things you cannot control instead invest your energy in the positive present moment अपना समय और शक्ती, negative बातों पे waste ना करें, बुराई करने में waste ना करें ये मत सोचो कि क्या बुरा है क्या गलत है, बलकि अपना समय और शक्ती, positive बातों में लगा है ये सोचें कि जिन्दगी कितनी खुबसूरत है कि आपको जिन्दगी में क्या मिला है आठवी बात, eat breakfast like a king, lunch like a prince and dinner like a kid अपना सुभह का नाश्ता एक राजा की तरह करें, मतलब अच्छे से करें और अपने दिन का भोजन एक प्रिंस की तरह करें, मतलब कम खाएं और रात का खाना बिलकुल छोटे बच्चे की तरह करें, मतलब बिलकुल ही कम खाएं नवी बात, life isn't fair, but it's still good अपनी एक पर्मानेंट सोच बना ले जिन्दगी में सब कुछ हमेशा अच्छा ही हासल नहीं होता, पर फिर भी जिन्दगी बहुत अच्छी है दसवी बात, life is too short to waste time hitting anyone, forgive them for everything जिन्दगी बहुत छोटी है, इसलिए इसे लोगों से नफरत करने में नहीं लोगों को शमा करने में और प्यार करने में गुजारें ग्यारवी बात, be easy, don't take yourself, so seriously, सरल बन कर जीओ खुद को ज़्यादा seriously मत लो, जिन्दगी का आनन लेना सिखो, हर बात को दिल से लगा के मत बैठो, show must go on बारवी बात, help the needy, be generous, be a giver, not a taker, जिन्हें आपकी जरुत हो, उनकी मदद करें kind person बने, दयालू इंसान बने, तेरवी बात, remember that you are too blessed not to be stressed हमेशा याद रखें कि आप पे परमात्मा की बहुत किरपा है, वो हमेशा आपके साथ है, उनकी blessings आपके साथ है इसलिए कभी भी किसी बात के लिए भी जिन्दगी में stress ना लें रात को सोने से पहले परमात्मा से प्रार्थना करें और उन्हें धन्यवाद दें इसे एक खुबसुरत दिन के लिए जो उन्होंने आपकी जिन्दगी में दिया है और पंधरवी बात, be always grateful and thankful जिन्दगी को धन्यवाद के भाव से भर दें, complain करना छोड़ दें, क्या कमी है ये मत सोचे, क्या मिला है हमेशा ये सोचे यदि ये पंधरा बाते आप अपनी जिन्दगी में अपना लेंगे और इन बातों को अगर अपनी जिन्दगी का हिस्सा बना लेंगे तो आपकी जिन्दगी आपको बहुत खुबसूरत लगने लगेगी, आपको आपकी जिन्दगी से प्यार हो जाएगा हर शिकायत दूर हो जाएगी हर दर्द दूर हो जाएगा